दोस्तों कल के लिए एक बड़ा पेन आ चुका है, ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता तो कल आपको बताता हूं कि कल पीएसयू बैंक डाउन जाएंगे। अब यहाँ पे आपको दिखाया क्या जा रहा है, न्यूज़ क्या आती है, किस तरीके से देखेगा, मैनिपुलेशन होता है, then after that reaction आता है। पूरा प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, तो एक एक करके वीडियो में बने रहिएगा। यहाँ पे इम्पैक्ट आपको पूरे पीएसयू बैंक पे पड़ेगा, फिर Nifty Bank पे पड़ेगा और शायद Kotak Mahindra bank, Axis bank भी थोड़ा सा क्या हो सकते हैं, प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं कल। अब मैं टोटल वेटेज भी बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, ये जो इन्फॉर्मेशन है ये सैटरडे की इन्फॉर्मेशन है और आपको पता है सैटरडे को मार्केट बंद रहता है। तो आप देख सकते हैं सैटरडे संडे क्या होता है, मार्केट पूरी तरीके से बंद होता है और उस पर्टिकुलर टाइम में अगर कोई भी इवेंट हो रहा है बैंक निफ्टी से रिलेटेड तो आपको पता होना चाहिए, जिसमें कि बड़ा इवेंट क्या होता है कि बड़े बैंकों के रिजल्ट आना। अब तक आपने कई सारे बैंकों के रिजल्ट देखे थे, उसके हिसाब से रिएक्शन भी देखने को मिला बैंक निफ्टी में। लेकिन अभी जो दिग्गज बैंक थे वो दो बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और बैंक ऑफ बड़ौदा। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बैंक ऑफ बड़ौदा के रिजल्ट आ चुके हैं। ऐसे तो आप देखोगे रिजल्ट तो आप सोचोगे इतने अच्छे रिजल्ट तो सोचे ही नहीं थे, ऐसा तो कुछ कभी हो ही नहीं सकता। तो आप देख सकते हैं 88% का जंप आया है। लेकिन आप ये भी देखेंगे यहाँ पे ये सब कुछ होने के बाद भी एक चीज़ लिखी हुई है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये पोल है। और आपको पता है बैंक निफ्टी को ऑल टाइम हाई पर इन्वेस्टर ने पहुंचाया है, ट्रेडर ने पहुंचाया है। और तब आप क्या डिपेंड करते हो, मतलब क्या आप एक्सपेक्ट करते हो कि पूरी तरीके से जो बैंक है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिजल्ट दें, वो ऐसे रिजल्ट दें जिसमें कोई भी डाउट ना हो, जिसमें कोई मैनिपुलेशन ना हो, ओवर एस्टिमेशन ना हो। और अगर वो पर्टिकुलर देखिएगा जो बैंक हैं जिनको सर पे चढ़ा के रखा गया है, वो अगर एस्टिमेट को मिस कर रहे हैं, it means वो गैप डाउन ओपन होंगे, it means वो गैप डाउन ओपन होंगे। और जब वो गैप डाउन ओपन होंगे तो they will create pressure on Nifty bank tomorrow. तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे बैंक ऑफ बड़ौदा, आपने सारे रिजल्ट, बहुत सारे इन्फ्लुएंसर भी आपको बताए हो रहे होंगे कि रिजल्ट बहुत अच्छे आए हैं, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही होंगी। लेकिन अगर आप देखेंगे तो C N B C T V eighteen का पोल क्या कह रहा था, C N B C T V eighteen का पोल ये कह रहा था कि जो रिजल्ट आएंगे, जो नेट प्रॉफिट आने चाहिए वो आने चाहिए थे four six three one point seven C R. कितने आने चाहिए थे आपके सामने हैं। लेकिन अब अगर आप यहां पे देखेंगे तो रिजल्ट में कितना बड़ा फर्क है मैं आपको दिखाता हूं, और ये फर्क कल कैसे फर्क क्रिएट करेगा ये भी आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले देखिएगा नेट प्रॉफिट कितना आया है। नेट प्रॉफिट आया है अप्रैल टू जून के क्वार्टर में तकरीबन तकरीबन four zero seven zero C R के आसपास। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे ये क्या है, 88% हायर देन लास्ट ईयर है, ये आप देख सकते हो 88% का जंप देखने को मिला है। ये देख के आप एकदम शॉक हो जाओगे, इतने अच्छे रिजल्ट ऐसा क्यों कह रहे हैं। फिर उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरी तरीके से जो डेटा है मैंने आपको बताया किस तरीके से आया है, आपको सैटरडे को देखने को मिला है। लेकिन यहाँ पूरा डेटा क्या एस्टिमेट किया गया था कि ये नेट प्रॉफिट आएंगे। नेट प्रॉफिट क्या आए हैं, नेट प्रॉफिट ये आए हैं, आपको पता चल गया होगा। मिस से करें एस्टिमेट। देखिए ये एनआईआई इनकम एस्टिमेट की गई थी, आई क्या है, ये आई है, तो आप समझ सकते हैं कितना बड़ा देखिएगा यहाँ पे बिग चेंज आया है। अब मैं आपको थोड़ा सा ले चलता हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के, इसके रिजल्ट भी बहुत अच्छे आए थे। कब? फ्राइडे को जब मार्केट क्लोज हो रहा था। ये देखिए रिकॉर्ड प्रॉफिट, आप सबने सोचा रिकॉर्ड प्रॉफिट हुआ तो बहुत सारे लोगों ने कॉल बाय कर लिया होगा। कॉल बाय करने के बाद उनका क्या हाल हुआ है, State Bank of India at the end of the day तीन परसेंट डाउन था, जबकि कोई भी बैंक निगेटिव क्लोज नहीं हुआ है। अगर आप देखेंगे प्राइवेट बैंक में तो आप देख सकते हो इतना अच्छा देखिएगा बैंकिंग सेक्टर फ्राइडे को रहा, तब स्टेट बैंक ने इतने अच्छे रिजल्ट देने के बाद वो तीन परसेंट डाउन हुआ था। अब देखिएगा इसमें तो प्रेशर रहेगा ही रहेगा। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो आप चेकआउट कर सकते हैं कि बैंक ऑफ बड़ौदा में यहाँ पे अगर आप चेकआउट करेंगे तो ऑलरेडी प्रेशर है और अब रिजल्ट अब आए हैं तो आपको पता है ये क्रिएट करेगा प्रेशर किस पे, Nifty Bank पे। अब इनका वेटेज बता देते हैं तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का आपका नौ परसेंट के आसपास है, बैंक ऑफ बड़ौदा का देखिए वन पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास है। इसके अलावा कोटक और एक्सिस पहले से वीक हैं, तो इन दो सबका वेटेज अगर बना लें तो कल थर्टी थर्टी फाइव परसेंट चांसेस हैं कि बैंक निफ्टी को ये पर्टिकुलर बैंक्स क्या करेंगे, प्रेशराइज करेंगे नीचे की तरफ। तो ये एक बैड न्यूज़ है, ये रिजल्ट एक बैड न्यूज़ है फॉर टुमारो Nifty Bank के लिए। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भूलना भूलिएगा। Thank you so much.